हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी अपने अपने घरों में स्वस्थ होंगे। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हो कि हमारे देश के अंदर तीन ई कॉमर्स के सबसे बड़े प्लेटफॉर्म हैं, amazon, flipkart और meesho। Meesho अभी उभरता हुआ प्लेटफॉर्म है, बहुत ही तेजी के साथ ग्रो कर रहा है। Amazon और flipkart पे तो मैं ऑलरेडी बहुत सारी वीडियोस बना चुका हूं। देखो, अगर आपको flipkart पे काम सीखना है तो आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट पे जाओ। देखो, आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे, ये प्लेलिस्ट है। flipkart की प्लेलिस्ट बना रखी है मैंने और ऐसे ही amazon की भी प्लेलिस्ट बना रखी है। flipkart की प्लेलिस्ट में जितनी भी वीडियोस मिलेंगी वो सब आपको flipkart से रिलेटेड ही मिलेंगी। ए टू जेड, ऐसा कोई भी पॉइंट नहीं है जो मैंने छोड़ा हो। बिल्कुल डिटेल में एक्सप्लेन किया है कि कैसे अकाउंट बनाना है, कैसे प्रोडक्ट लिस्ट करने हैं, कैसे एडवर्टाइज करने हैं, कैसे सेलर स्कोर मेंटेन रखना है, कैसे अपने बिजनेस को बड़ा करना है। अगर आपने उस प्लेलिस्ट की सारी वीडियोस देख ली तो flipkart पे आप बहुत अच्छे से काम करना सीख जाओगे। ऐसे ही मैंने amazon की प्लेलिस्ट भी बनाई हुई है, सारी डिटेल्ड वीडियोस की amazon पे एडवर्टाइजिंग कैसे करते हैं, बुलेट पॉइंट्स कैसे डालते हैं, अकाउंट कैसे बनाते हैं, प्रोडक्ट कैसे लिस्ट करते हैं, जीटीन एग्जेम्पशन कैसे लेना है, amazon ब्रांड रजिस्ट्री कैसे करनी है, सारी वीडियोस मैंने amazon से रिलेटेड भी डाली हुई है। क्या-क्या गलतियां आपको नहीं करनी है कि आपका अकाउंट सस्पेंड हो जाए, तो सारा ज्ञान आपको मेरी इन प्लेलिस्ट से मिल जाएगा। अब बात करते हैं meesho की। देखो, meesho की भी प्लेलिस्ट मैंने बना दी है, लेकिन अभी सारी वीडियोस अपलोड नहीं हुई हैं। अब से आपको meesho की वीडियोस भी मिल जाएंगी। आज की वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा सबसे बेसिक स्टेप बिल्कुल डिटेल में कि meesho पे सप्लायर अकाउंट कैसे बनाना है। देखो, अब आप लोगों को मैं अपनी स्क्रीन पे लेकर जाऊंगा। बहुत सारे लोगों को ये कंफ्यूजन होती है कि जीएसटी नंबर तो चाहिए ही, अब क्या हमें अकाउंट सेविंग रखना है या करंट अकाउंट मैंडेटरी है। तो सेविंग से भी आप शुरू कर सकते हो, कोई घबराने वाली बात नहीं है। जो मैं अब आपको अकाउंट दिखाऊंगा, meesho पे अकाउंट बना के दिखाऊंगा, सप्लायर अकाउंट, उसमें मैंने अपना सेविंग अकाउंट ही डाला है। तो आइए अब चलते हैं मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पर।
दोस्तों अब हम आ गए हैं मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पर। जैसा कि आप देख रहे हो, आपको सबसे पहले जाना है सप्लायर डॉट meesho डॉट कॉम पे। जब आप जाओगे तो आपके सामने एक ऐसी स्क्रीन आ जाएगी। देखो, रजिस्टर योर अकाउंट, हमें दो ही चीज़ चाहिए, एक जीएसटी नंबर और एक बैंक अकाउंट। उसके बाद क्लिक here पे हमको क्लिक करना है। जैसे हम क्लिक करेंगे एक ऐसा पेज ओपन हो जाएगा हमारे सामने। देखो यहाँ पर ये क्या बोल रहा है, meesho पे एक लाख से ज़्यादा सप्लायर्स हैं ऑलरेडी, चौबीस हज़ार से ज़्यादा पिन कोड ये कवर करता है, करोड़ ऑफ कस्टमर हैं और सात सौ से भी ज़्यादा कैटेगरी है।
हमको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर मैं डाल रहा हूँ। मोबाइल नंबर डालने के बाद उसी मोबाइल नंबर पर हमें एक ओटीपी आएगा। वो ओटीपी आपको यहाँ पर फिल करना है और अपना फ़ोन नंबर वेरीफाई करवाना है। जब आपका फ़ोन नंबर वेरीफाई हो जाएगा, उसके बाद आपको आपकी ईमेल आईडी डालनी है। ईमेल आईडी डालने के बाद आपको एक पासवर्ड सेट करना है। दोस्तों ध्यान रखना, जब आप पासवर्ड डालोगे, पासवर्ड में मिनिमम एट कैरेक्टर्स होने चाहिए, जिसमें से एक अपर केस होना चाहिए, एक लोअर केस होना चाहिए और एक नंबर होना चाहिए, ठीक है, और एक स्पेशल कैरेक्टर भी होना चाहिए। तो दोस्तों पासवर्ड हमने डाल दिया है। पासवर्ड डालने के बाद नीचे क्रिएट अकाउंट का ऑप्शन है, उस पर हम अब क्लिक करते हैं। जैसे ही हम क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करेंगे, उसके बाद हमसे ये मांगेगा हमारा जीएसटी नंबर। अब आपको आपका यहाँ पे जीएसटी नंबर डालना है। मैं जीएसटी नंबर यहाँ पर फिल कर रहा हूँ। फिल करने के बाद जो साथ में देख रहे हो वेरीफाई का बटन है, उस बटन पे आपको क्लिक करना है और अपना जीएसटी नंबर वेरीफाई करवाना है। तो चलिए अब हम इस वेरीफाई के बटन पे क्लिक करते हैं। देखो मेरा जीएसटी नंबर जो है वो वेरीफाइड हो गया है। अब नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करते हैं। अब यहाँ पर देखो ये बोल रहा है कि आप वही एड्रेस यूज़ करना चाहते हैं जो जो आपने जीएसटी में दिया हुआ है, तो आप उस बॉक्स पे टिक करके नीचे कंटिन्यू कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपको बैंक डिटेल्स डालनी है। देखो यहाँ पर मैं अपना सेविंग बैंक का अकाउंट नंबर फिल कर रहा हूँ। आपके पास करंट है तो करंट डाल सकते हो, सेविंग है तो सेविंग डाल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको दो बार यहाँ पर अकाउंट नंबर फिल करना होगा और नीचे आईएफएससी कोड डाल के अपनी बैंक डिटेल्स भी वेरीफाई करनी होंगी। अब हम आईएफएससी कोड डाल रहे हैं और नीचे वेरीफाई बैंक डिटेल्स पे क्लिक करते हैं। देखो बैंक अकाउंट भी वेरीफाई हो गया है। अब कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। यहाँ पर हमको हमारे स्टोर का नाम डालना है और हमारा पूरा नाम डालना है। That's it. Submit पे क्लिक करना है, हमारा स्टोर क्रिएट हो जाएगा। अब हम meesho पे अपने प्रोडक्ट सेल करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। देखो कॉन्ग्रेचुलेशंस का मैसेज आ गया। दोस्तों ये तो थी एक बेसिक वीडियो कि meesho पे अकाउंट कैसे बनाना है। अगली वीडियो मेरी आएगी कि meesho पे प्रोडक्ट कैसे लिस्ट करने हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में किसी और नए फ्रेश टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।